आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे खतना के निसान हटाने के उपाये इन उपायों को करके आप आसानी से खतना के निसान को हटा सकते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप में चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले वैसे निशान शरीर के किसी भी हिस्से पर हो भद्दा लगता है लेकिन इस टॉपिक पर वीडियो इसलिए लाए हैं हम लेके आए हैं क्योंकि हमने एक्सपोज तो करना नहीं है लेकिन अगर आपको अपने खतना का निशान गंदा या फिर भद्दा लगता है तो आपको आपके पाल दो आप्शन है पहला आप घरेली उपाय करके उस निशान को मिटा सकते हैं हमेशा के लिए और दूसरा है लेजर ट्रीटमेंट ले मिटाने के लिए घरेली चीज़ों का इस्तमाल करेंगे तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा उस निशान को मिटाने में लेकिन निशान खत्म भी हो जाएगा वैसे मार्केट में बहुत सी क्रीम मौजूद हैं जिनका इस्तमाल करके आप शरीर के निशान को थोड़े बंद कर देंगे उस जगह पे निशान वापत दिखने लगेगा इसलिए हम आपको कोई भी निशान मिटाने के लिए मार्केट का प्रोड़क्ट इस्तमाल करने की सलाह बिल्कुल नहीं देंगे क्योंकि इसमें सिर्फ आपके पैसे खर्च होंगे और निशान वैसा का वैस पेस्ट बना लें अब इस पेस्ट को अपने निसान वाली जगह पर रब करें यानि घिसे थोड़ी देर घिसने के बाद फिर पानी से धुल लें अब गर्म ठंडा कोई भी पानी यूज कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है इस घरेलू उपाय को आप रोज करें इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है तो आप बे फिकर होकर रोज निसान वारी जगह पर इसका इस्तमाल करें इस घरेलू उपाय को इस्तमाल करने का एक और फायदा आपको मिलेगा अगर आपके प्राइबेट पार्ट काला पड़ गया है तो इस घरेलू उपाय से काला पन भी खत्म हो जाएगा इस उपाय को कम से कम आपको छे मैने लगतार करना पड़ेगा तभी निसान से हमेशा के लिए छुटकारा मिलेगा इस घरेलू उपाय का इस्तमाल से के इस्तमाल से आपको निसान हाटाने में दर्द नहीं होगा पैसे भी जादा नहीं खर्च होंगे और आपके पास पैसे हैं और आप खतना के निशान को मिटाना चाहते हैं तो आपके लिए लेजर ट्रीटमेंट सबसे अच्छा तरीका है लेजर से निशान मिटाने में दर्द नहीं होता है और निशान हमेशा के लिए मिट भी जाता है वैसे बस लेजर ट्रीटमेंट में बहुत ज़्यादा आता है इसलिए अगर आप खत्ना के निशान को मिटाना चाहते हैं तो लेजर ट्रीट्मेंट अच्छा उपाय है इस ट्रीट्मेंट के बाद आपको कुछ हफ्ते साउधानिया भी रखनी पड़ेगी क्या क्या साउधानिया रखनी पड़ेगी वह आप सर आप कौन सा उपाय करना है तरीर के किसी भी निशान से छुटकारा पाने के लिए I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो और समझ में भी आया हो कि आपके लिए क्या सही है इस वीडियो से रिलेटर आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं वीड झाल झाल